दोस्तों नमस्कार यह एट्रिक की डबलो एस ती नजार एली है लाइन एक्स्टेंडर इसके लिए हम सबसे पहले जो लैन है हमारी उसमें आइपी डालेंगे 192.168.0.8 फिर ब्राउजर में डालेंगे 192.168.0.1 उसके बाद इसके पासवर्ड और यूजरनेम एडमिन एड क्लिक करेंगे उसके बाद हम GSh DSL पे क्लिक करेंगे यह क्लिक किया उसके बद DSL पे क्लिक करेंगे एडी एसल के बाद हम यह सर्विश टाइप में जाएंगे RT और CO यह को हम, में RT रखना है तो दूसरी को हमें CO बना के apply कर देना है apply करते ही आपको configure successfully का message display होगा configure successfully बसा आपकी अहली program हो गई है configure हो गई है अब आप out हो सकते हो close कर दो और local area में आपकी जो IP है वो डाल लो जैसे यह थी हमारी डाली हुई प्रोग्रामिंग आई-पी 192.168.0.8 बास थैंक यू लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें यदि पसंद आया हो तो दोस्तो